हेलो दोस्तों, आपका अपना channel Mahatma Jyotirao Phule study centre में स्वागत है। तो हम लोग पढ़ रहे हैं class10 की मैथ, जिसमें आप लोग को बता दिए हैं प्रश्नावली 1.1 से 2.2 तक क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं एग्जाम्पल के साथ। इस प्रश्नावली में 2.3 का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो यहाँ क्वेश्चन एक नंबर का लिखा हुआ है, विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके निम्न में पी एक्स को जी एक्स से भाग देने पर भागफल तथा शेषफल ज्ञात कीजिए। ये जो दिया हुआ है आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, एक नंबर का क्वेश्चन है, पी एक्स बराबर x cube minus three x square plus five x minus three और जी एक्स जो है एक्स स्क्वायर माइनस दो है, इससे भाग देना है। तो हम यहाँ पे पहले लिख लेंगे, सिंपल सा है, इसको लिख लेते हैं। यहाँ पे लिख लिए हैं, दिया हुआ है पी एक्स बराबर x cube minus three x square plus five x minus three, उसके बाद जी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस दो है, यानी जी एक्स से भाग देना है पी एक्स में। यहाँ भाग का चिन्ह पहले बना लेते हैं, यहाँ पे भाग का चिन्ह बना लिए हैं। तो इसमें क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे पी एक्स को यहाँ पे लिखेंगे और जी एक्स यहाँ, यानी जी एक्स से भाग देना है तो यहाँ पे लिख लेंगे। यहाँ पे लिख लेते हैं x cube minus three x square plus five x minus three, यहाँ पे लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस दो। यहाँ देखिए अब जो भाग जो देंगे ये जी एक्स है, जी एक्स से भाग देंगे, यानी एक्स स्क्वायर माइनस दो जो है इससे इसमें जो भाग देंगे, यहाँ पे एक्स पे पावर तीन है, यहाँ एक्स पे पावर दो है, इसमें एक एक्स का कमी है, तो इसमें हमको एक एक्स से अगर गुना कर दें तो इसमें यहाँ पे एक्स पे पावर तीन आ जाएगा, यानी इसमें एक्स से गुना करेंगे तो जो यहाँ पे भागफल में लिखना पड़ेगा। तो एक्स से हम गुना कर रहे हैं इसमें तो एक्स क्यू हो जाएगा और यहाँ पे इसमें एक्स से गुना होगा तो दो एक्स हो जाएगा। यहाँ पे एक्स क्यू लिखेंगे और दो एक्स जो होगा एक्स के सामने लिखेंगे, यानी कि एक्स वाला टर्म ये है, स्क्वायर वाला रहता तो यहाँ पे लिखा जाता, ये माइनस प्लस माइनस में यहाँ पे लिखेंगे और ये दो से जो गुना होगा एक्स में तो यहाँ दो एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे चिन्ह दे देंगे। अब क्या करेंगे, चिन्ह बदल देंगे। अब यानी कि ये प्लस में है तो यहाँ पे माइनस, क्योंकि घटाना है, यहाँ पे माइनस में है तो यहाँ पे प्लस देंगे, प्लस दे दिए। अब देखिए यहाँ पे x पे पावर तीन प्लस में है, x पे पावर तीन माइनस में है, तो ये क्या होगा, कट जाएगा, कट गया। उसके बाद यहाँ से इसको लिख लेंगे यहाँ पे, तो माइनस में तीन एक्स स्क्वायर यहाँ लिखेंगे, माइनस में तीन एक्स स्क्वायर। उसके बाद यहाँ देखिए प्लस में पाँच एक्स और प्लस में दो एक्स, तो प्लस में हो जाएगा सात एक्स, उसके बाद ये माइनस का तीन हो जाएगा। अब इसमें देखिए यहाँ पे माइनस तीन एक्स स्क्वायर है, अब यहाँ पे माइनस तीन एक्स स्क्वायर है, यानी कि इसमें जो यहाँ पे माइनस तीन एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे अगर हम माइनस से और माइनस तीन से अगर हम यहाँ से गुना करते हैं माइनस तीन से अगर गुना करेंगे तो यहाँ पे माइनस भी आ जाएगा और तीन भी हो जाएगा और एक्स स्क्वायर भी। तो चलिए यहाँ पे माइनस तीन से गुना करते हैं, यानी माइनस तीन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो माइनस तीन एक्स स्क्वायर हो गया। उसके बाद माइनस तीन से अगर इसमें गुना करेंगे, माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, तीन दूनी छः, तो प्लस जो छः होगा तो यहाँ पे लिखेंगे प्लस छः। अब क्या करेंगे, प्लस छः क्यों लिखे हैं, क्योंकि ये एक्स वाला टर्म नहीं था, एक्स वाला टर्म जो है ये नहीं था। माइनस तीन से इसमें गुना किए तो माइनस तीन एक्स स्क्वायर, उसके बाद minus plus sorry minus minus plus और तीन दूनी छः, तो यहाँ लिख दिए। अब क्या करेंगे, घटाएंगे, लिख दिए। अब क्या करेंगे, घटाएंगे, तो यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस देंगे, यहाँ प्लस है तो यहाँ पे माइनस देंगे। अब देखिए माइनस में तीन एक्स स्क्वायर प्लस में तीन एक्स स्क्वायर, तो ये कट जाएगा। अब यहाँ पे सात एक्स है तो यहाँ पे लिखेंगे सात एक्स, यानी ये प्लस में ही है सात एक्स, ये प्लस में सात एक्स है। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है माइनस में तीन और यहाँ भी माइनस में तीन, इसका चिन्ह का वैल्यू है यानी छः माइनस में और माइनस में तीन, तो छः तीन नौ जो होगा माइनस में होगा। ये आ गया मेरा शेषफल, ये जो आ गया है शेषफल, यहाँ लिखेंगे अतः, अतः ये है भागफल, यहाँ अतः भागफल, भागफल बराबर एक्स माइनस थ्री और शेषफल बराबर शेषफल, तो भागफल बराबर लिख लिए हैं, तो अब लिखेंगे शेषफल बराबर, शेषफल यहाँ से लिखेंगे सेवन एक्स माइनस नौ, यही भागफल पूछ रहा था और शेषफल, तो दोनों आंसर आ गया। चलिए अगले क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन लिख लिए हैं दो नंबर का। तो पी एक्स बराबर दिया हुआ है एक्स पे power four minus three x पे पावर दो plus four x plus five, और जी एक्स का वैल्यू दिया हुआ है x square plus one minus x. तो इसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं सेपरेट करके, हल करेंगे तो यहाँ पे हल लिखेंगे, उसके बाद इसको लिखेंगे, और यहाँ जो इसको जो लिखेंगे जी एक्स में पहले एक्स स्क्वायर लिखेंगे, फिर माइनस एक्स, तब प्लस वन लिखेंगे। तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम लिख लिए हैं हल में पी एक्स बराबर एक्स पे power four minus three x square plus four x plus five, और जी एक्स में यहाँ से लिए हैं एक्स स्क्वायर माइनस एक्स पहले लिख लिए हैं, उसके बाद प्लस वन बाद में लिखेंगे, क्योंकि मानक रूप में नहीं था तो इसको मानक रूप में ला लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर भाग का चिन्ह बना लेंगे। चलिए भाग का चिन्ह बना लिए। अब इसमें जो लिखेंगे पी एक्स को यहाँ पर लिखेंगे एक्स पे power four minus three x square plus four x plus five. यहाँ पे जी एक्स का वैल्यू लिखेंगे x square minus x plus one.
लिख लिए हैं। अब देखिए जी एक्स का जो ये वैल्यू है x square minus x plus one, और यहाँ पे पी एक्स का जो ये वैल्यू है तो पी एक्स में जी एक्स से भाग देना। यहाँ पे देखिए एक्स पे पावर फोर है, फर्स्ट टर्म में एक्स पे पावर चार है, यहाँ पे एक्स पे पावर दो है। यहाँ पे हमको एक्स पे पावर चार लाने के लिए इसमें क्या चीज़ से गुना करें कि एक्स पे पावर चार आ जाए। तो हम देख रहे हैं एक्स पे पावर दो है, इसमें दो पावर कम है, यहाँ पे अगर दो से गुना कर दें एक्स पे पावर दो से तो एक्स पे पावर चार आ जाएगा। तो चलिए यहाँ पे गुना करते हैं, एक्स पे पावर दो यानी एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे। अगर एक्स स्क्वायर से इसमें गुना करेंगे तो इसमें भी होगा, इसमें भी होगा। चलिए एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर गुना होगा तो एक्स पे पावर फोर हो जाएगा। फिर एक्स स्क्वायर से अगर इसमें गुना होगा तो ये हो जाएगा minus x minus minus plus minus होगा, और एक्स स्क्वायर को एक्स से गुना करेंगे तो एक्स क्यूब हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं, चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं, एक्स स्क्वायर को अगर एक्स से गुना करेंगे एक्स क्यूब होगा और माइनस प्लस माइनस, तो माइनस में यहाँ पे एक्स क्यूब होगा, एक्स क्यूब हो गया। उसके बाद एक्स स्क्वायर से अगर एक में गुना करते हैं तो प्लस प्लस है तो प्लस लिखेंगे, और एक्स स्क्वायर को अगर एक से गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर ही होगा। अब यहाँ पे चिन्ह दे देंगे, चलिए अब चिन्ह बदल देंगे, यहाँ से घटा रहे हैं, यहाँ प्लस है तो यहाँ पे माइनस देंगे, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस देंगे, यहाँ पे प्लस है तो यहाँ माइनस देंगे। अब देखिए एक्स पे पावर चार है, एक्स पे पावर माइनस चार है, सॉरी यानी एक्स पे पावर चार है, यहाँ माइनस में एक्स पे पावर चार है, यानी प्लस में है माइनस में है, तो ये क्या होगा, कट जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे पहले क्यू वाला को लिखा जाएगा, तो ये प्लस में क्यू वाला है तो इसको हम पहले लिख लेंगे एक्स क्यू। उसके बाद देखिए स्क्वायर वाला जो है यहाँ भी है यहाँ भी है, तीन एक्स स्क्वायर है माइनस में, एक एक्स स्क्वायर यहाँ है माइनस में, तीन और एक कितना हो जाएगा, चार एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस में जो होगा चार एक्स स्क्वायर, और उसके बाद एक्स वाला जो है यहाँ पे लिख देंगे प्लस में फोर एक्स, उसके बाद ये प्लस पाँच लिख देंगे। अब इसमें भाग देना है। अब देखिए यहाँ जो भाग देंगे इसमें, यहाँ पे एक्स क्यू है, इसमें हम सिर्फ अगर एक्स से गुना कर दे, एक्स स्क्वायर में अगर एक्स से गुना करेंगे तो एक्स क्यू हो जाएगा। चलिए हम इसमें एक्स से गुना करते हैं, सिर्फ प्लस एक्स से गुना करना पड़ेगा, यानी प्लस में रहेगा तो प्लस ही आएगा। प्लस एक्स को अगर एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो यहाँ पे एक्स क्यू हो जाएगा। चलिए यहाँ पे यहाँ पे लिखेंगे एक्स क्यू हो गया, यानी एक्स से इसमें गुना किए तो एक्स क्यू हुआ। फिर एक्स से अगर माइनस एक्स में गुना करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस, यानी प्लस माइनस माइनस होगा, एक्स को एक्स से गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद एक्स से एक में गुना होगा तो प्लस एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, चिन्ह बदल देंगे, चलिए यहाँ पे चिन्ह बदल देते हैं। यहाँ पे प्लस, सॉरी यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे क्या देंगे, माइनस देंगे। यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस देंगे, यहाँ प्लस है तो माइनस देंगे। अब देखिए ये एक्स पे पावर तीन जो है प्लस में है, एक्स पे पावर तीन माइनस में है, ये कट गया। और देखिए यहाँ पे माइनस चार एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे प्लस में एक्स स्क्वायर है, यानी चार में से एक एक्स स्क्वायर क्या होगा, घट जाएगा, तो माइनस का तीन बचेगा एक्स स्क्वायर। उसके बाद देखिए चार एक्स है प्लस में, एक एक्स यहाँ पे माइनस में है, चार में से एक चल जाएगा तो ये चार में से एक चल जाएगा तो तीन गो बचेगा, प्लस में कितना बचेगा, तीन एक्स बचेगा और ये प्लस पाँच लिखेंगे। देख लीजिए यहाँ पे, यानी कि ये चार एक्स स्क्वायर में से एक एक्स स्क्वायर चल गया तो तीन एक्स स्क्वायर लिखे हैं, तीन एक्स स्क्वायर। उसके बाद प्लस चार एक्स और एक एक्स चल गया, चार में से एक गया तो तीन एक्स प्लस में बचा है क्योंकि प्लस था चार एक्स। उसके बाद ये प्लस पाँच लिख दिए। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हमको माइनस थ्री एक्स स्क्वायर लाना है, तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर लाने के लिए सिर्फ हम इसमें अगर माइनस तीन से गुना कर दें तो यहाँ पे माइनस तीन एक्स स्क्वायर भी आ जाएगा। चलिए इसमें हम यहाँ पे भागफल में क्या देंगे, माइनस तीन दे देते हैं। माइनस तीन से अगर गुना करते हैं तो माइनस तीन से अगर हम गुना करते हैं यहाँ पे, इसमें अगर माइनस तीन से गुना होगा तो माइनस तीन एक्स स्क्वायर यहाँ आ जाएगा। यहाँ पे लिखेंगे माइनस तीन एक्स स्क्वायर, उसके बाद माइनस और ये माइनस प्लस होगा, तीन से एक्स में गुना होगा तो तीन एक्स हो जाएगा, प्लस में तीन एक्स हो जाएगा। उसके बाद माइनस प्लस माइनस होगा, तीन को अगर एक से गुना करेंगे तो तीन हो जाएगा। अब चिन्ह खींच देते हैं। देखिए यहाँ पे ये माइनस तीन एक्स स्क्वायर है, अब क्या करेंगे, यहाँ चिन्ह बदल देंगे। यहाँ पे माइनस में तीन एक्स स्क्वायर आया था, यहाँ माइनस में था तो यहाँ प्लस देंगे, यहाँ प्लस है तो माइनस देंगे, यहाँ माइनस है तो प्लस देंगे। अब देखिए तीन एक्स स्क्वायर माइनस में प्लस में तीन एक्स स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा, कट गया। उसके बाद देखिए यहाँ पे तीन एक्स है प्लस में, यहाँ भी है माइनस में तीन एक्स, तो ये भी क्या हो जाएगा, कट जाएगा। पाँच और यहाँ तीन है तो पाँच तीन क्या हो जाएगा, आठ। ये शेषफल बच गया आठ, ये शेषफल बच गया। तो हम यहाँ पे लिखेंगे अतः भागफल बराबर, भागफल बराबर यहाँ से लिखेंगे x square plus x minus three, यहाँ लिखेंगे x square plus x minus three और शेषफल यहाँ लिख लेंगे, यहाँ पे लिखेंगे शेषफल, शेषफल बराबर आठ। यही दोनों आंसर आ गया। तो अगले क्वेश्चन बनाने से पहले आप लोग अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये वीडियो जो देख रहे हैं अभी, ये देख रहे हैं Mahatma Jyoti Rao Phule Study Centre पे। तो चलिए अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। चलिए दूसरा क्वेश्चन जो सॉल्व करेंगे तो देख लीजिए यहाँ तीसरा क्वेश्चन जो है ये पी एक्स बराबर एक्स पे power four minus five x plus six जो है यहाँ पे, और जी एक्स बराबर दो माइनस एक्स स्क्वायर है। तो इससे इसमें भाग जो देंगे, यहाँ पे पहले लिख लेंगे ये जो लिखे हैं यहाँ पे पी एक्स बराबर एक्स पे power four minus five x plus six, और जी एक्स जो यहाँ से लिखेंगे तो जी एक्स यहाँ पे मानक रूप में नहीं है, तो मानक रूप में लाने के लिए पहले माइनस में लिखेंगे, इसको माइनस एक्स स्क्वायर लिखेंगे, उसके बाद प्लस में दो है तो प्लस में दो लिख देंगे। अब यहाँ पे इससे भाग देना है इसमें पी एक्स में, यानी ये जी एक्स से भाग देना है, यहाँ भाग का चिन्ह बना लेंगे। तो भाग का चिन्ह में यहाँ पे हम लिख लेंगे, इसमें पी एक्स को इसमें लिखेंगे और जी एक्स यहाँ पे लिखेंगे। यहाँ जो भाग जो देंगे यहाँ पे लिख लिए हैं जी एक्स और पी एक्स, तो इसमें जो भाग देंगे यहाँ पे एक्स पे पावर फोर लाना है। यहाँ पे एक्स पे पावर फोर लाने के लिए हम इसमें किस चीज़ से गुना करेंगे, तो माइनस है तो प्लस लाने के लिए यानी माइनस एक्स स्क्वायर से अगर गुना करते हैं तो एक्स पे पावर फोर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर से अगर गुना करें तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एक्स स्क्वायर गुना एक्स स्क्वायर तो एक्स पे पावर फोर आ जाएगा। उसके बाद एक्स स्क्वायर से अगर इसमें गुना होगा तो माइनस प्लस माइनस होगा और एक्स स्क्वायर को दो से गुना करेंगे तो दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। हो गया। तो चलिए उसके बाद चिन्ह दे देते हैं। यहाँ पे क्या करेंगे, इसको घटा लेंगे, यहाँ पे चिन्ह बदल देंगे, यहाँ प्लस है तो यहाँ पे माइनस देंगे, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस देंगे। अब देखिए ये जो है एक्स पे पावर फोर है, प्लस में एक्स पे पावर फोर है, माइनस में, तो ये कट जाएगा। उसके बाद देखिए पहले तो लिखेंगे स्क्वायर वाला को, तो इसको पहले लिख लेंगे। यहाँ क्या लिखेंगे, प्लस में है तो यहाँ लिखते हैं दो एक्स का स्क्वायर। अब ये जो है माइनस में, अब एक्स वाला को लिखेंगे, पहले स्क्वायर वाला लिखेंगे, उसके बाद एक्स वाला है तो यहाँ पे माइनस में पाँच एक्स है लिख देंगे, उसके बाद प्लस में छः है तो इसको भी लिख देंगे। अब इसमें हमको भाग लगाना है, इसमें जो लगाएंगे भाग, तो यहाँ देखिए भाग जो लगाएंगे यहाँ क्या है टू एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे क्या है माइनस एक्स स्क्वायर। यहाँ टू एक्स स्क्वायर लाने के लिए हमको इसमें माइनस दो से गुना कर देंगे। देखिए माइनस से गुना करेंगे तो माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा, तो चलिए माइनस हो गया, और दो से जब गुना करेंगे तो दो एक्स स्क्वायर भी हो जाएगा, तो चलिए लिख देते हैं माइनस माइनस प्लस यानी दो से माइनस माइनस प्लस हो गया, और दो से गुना जब करेंगे तो दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद देखिए माइनस प्लस माइनस, फिर दो से अगर गुना करेंगे दो दूनी चार, तो चलिए इसको यहाँ पे लिख लेते हैं, प्लस में माइन प्लस माइनस माइनस होगा और ये चार हो जाएगा, तो यहाँ लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे कुछ नहीं लिखेंगे, तो ये चिन्ह यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ कुछ नहीं है। तो चलिए यहाँ पे हम चिन्ह बदलेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे चिन्ह बदल देंगे, यहाँ प्लस में है तो यहाँ पे माइनस लगाएंगे, ये माइनस में था यहाँ पे प्लस देंगे। अब देखिए यहाँ पे प्लस, प्लस में दो एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे माइनस में दो एक्स स्क्वायर है, तो ये प्लस में और ये माइनस में कट जाएगा। अब देखिए यहाँ एक्स वाला टर्म यहाँ लिखेंगे, यानी माइनस में पाँच एक्स है तो यहाँ पे माइनस पाँच एक्स लिखेंगे। उसके बाद देखिए छः जो है प्लस में है, चार भी जो है ये प्लस में है, तो छः और चार कितना हो गया प्लस में दस हो गया, ये शेषफल आ गया है। तो चलिए इसको हम लिखते हैं, यहाँ हम लिखेंगे, उससे पहले आप लोग क्या कीजिए, अगर पिछला वीडियो आप लोग को पिछला क्वेश्चन छूटा हुआ है तो प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं, तो सबका प्लेलिस्ट बना हुआ है। तो चलिए यहाँ पे हम लिखेंगे अतः, अतः यहाँ पे भागफल देखिए, यहाँ जो है माइनस एक्स स्क्वायर माइनस दो है, तो यहाँ पे भागफल लिखेंगे, अतः भागफल, भागफल बराबर माइनस एक्स स्क्वायर माइनस दो, और शेषफल जो है वो भी लिख देंगे, शेषफल बराबर, शेषफल बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से देखिए माइनस फाइव एक्स लिख देंगे प्लस दस लिख देंगे। तो ये जो है आपको prashnavali 2.3 का क्वेश्चन जो सॉल्व कर रहे थे एक नंबर का, तीनों क्वेश्चन इसमें आप लोग को सॉल्व हो चुका है। तो आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अगर कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट करके अवश्य पूछ लीजिएगा। चलिए धन्यवाद।